Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम stitching करने वाले हैं umbrellafrock की, वो भी 9 से 10 साल के बच्चे की। तो अगर आप इस umbrellafrock की कटिंग का वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पर आप किसी भी साइज़ की umbrellafrock की stitching जिस तरह मैं यहाँ पर आपको बताऊँगी उस तरीके से आप किसी भी साइज़ के umbrellafrock की stitching कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने टॉप पार्ट को लेना है। ये देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने टॉप पार्ट को लिया है। अब हमने इसमें क्या करना है ना, इसका सबसे पहले हम इसके गले की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर निशान लगा लिया है, आप देख सकते हैं। जो मैंने इसकी कटिंग का वीडियो डाला उसमें मैंने इसका गले का निशान लगाया है। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने निशान लगाया ना, उसी निशान पर हमने इसकी कटिंग कर लेनी है।
बैक साइड के टॉप पार्ट पर मैं आपको इसमें निशान लगाकर भी दिखा देती हूँ। तो चलिए मैं बैक साइड वाला पल्ला ले लेती हूँ और उस पर गले का निशान लगाती हूँ।
सबसे पहले टॉप पार्ट को इस तरीके से डबल फोल्ड करके रख लेना है। उसके बाद हमने ये देखिए यहाँ पर गले पर इस तरीके से शोल्डर का निशान लगाना है। तो शोल्डर का जो निशान है हमारा वो है 3 इंच, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने 3 इंच पर निशान लगाया। अब हमने इसकी लंबाई पर निशान लगाना है। तो लंबाई पर जो निशान लगाएंगे वो हम 4 इंच पर लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हम 4 इंच पर निशान लगाएंगे और उसके बाद हमने यहाँ पर इस साइड पर भी 4 इंच पर निशान लगाकर इसे आपस में मिला देंगे, यानी एक लाइन ड्रॉ करके आपस में मिला देंगे। ये देखिए तो यहाँ पर देखिए हमने मार्किंग कर ली है। अब हमने इस गले में गोलाई देनी है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमने इसकी गोलाई देनी है। तो यहाँ पर 1 इंच पर इस तरीके से निशान लगाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसकी गोलाई दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे गले का निशान लग चुका है। अब हमने इसकी इसी तरीके से कटिंग कर लेनी है। ये देखिए यहाँ पर देखिए हमारे गले की कटिंग हो चुकी है। इसी तरीके से हमने दूसरे वाले पल्ले के गले की भी कटिंग कर लिया है। यहाँ पर देखिए हमारे दोनों टॉप पार्ट्स की कटिंग हो चुकी है। अब हमने यहाँ पर गला बनाएंगे। सबसे पहले तो गला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 1 इंच की तिरछी पट्टी ली है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने भी तिरछी पट्टी कर लेना है 1 इंच की। उसके बाद हमने टॉप पार्ट को लेना है और इस तरीके से खोल कर रख लेना है। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर हम गला बनाएंगे इसका। तो ये जो हमने तिरछी पट्टी कट की है इसे हम डबल फोल्ड करेंगे इस तरीके से। डबल फोल्ड करने के बाद हमने अपने गले पर यहाँ पर इस तरीके से इसे रखना है और एकदम फिनिशिंग के साथ हमने घुमाते हुए पूरे पे सिलाई लगा लेना है। ये देखिए इस तरीके से घुमाते हुए यहाँ से सिलाई पूरे पे लगा लेना है। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से एकदम फिनिशिंग के साथ हमने सिलाई लगा लेना। इस तरीके से ना जब हम गला बनाते हैं तो हमारा गला बहुत ही फिनिशिंग के साथ और बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमने इस पे सिलाई लगा लिया है और जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक बचेगा उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसमें सिलाई लगा लिया। अब यहाँ पर हल्के सा हम इस तरीके से देखिए अब इसे अंदर की साइड में करके हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से देखिए इसे फोल्ड करेंगे अंदर की साइड में और हम सिलाई लगा लेंगे। आप चाहे तो इसमें तुरपाई भी कर सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने इस तरीके से हल्का हल्का कट लगा लेना है, जिससे कि हमारा गला एकदम अच्छे से और फिनिशिंग के साथ बनकर रेडी हो। तो हमने सबसे पहले इस तरीके से हल्का हल्का कट लगा लेना है। यहाँ पर हमने कट लगा लिया। अब हमें इस तरीके से इसे अंदर की साइड में पलट देना है और पूरे पे सिलाई लगा लेना है। ये देखिए एकदम फिनिशिंग वाली हमने अब सिलाई लगाना है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से एकदम फिनिशिंग वाली हमने सिलाई लगाते चले जाना है पूरे में। ये देखिए यहाँ पर हमने पूरी सिलाई लगा लिया है। ये देखिए इस तरीके से हमने हमारे गले को बनाकर रेडी कर लिया। इसी तरीके सेकंड वाले पार्ट का भी गला बना लेना है। तो मैंने उसे ऑलरेडी पहले बनाकर रख लिया है। यहाँ पर ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दोनों गलों को बनाकर रख लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, इस तरीके से सीधे को सीधे के ऊपर रखेंगे, ये देखिए, और इसका शोल्डर जॉइंट करेंगे। यहाँ से इस तरीके से इसे मिला कर रखना है और पूरे पे हमने शोल्डर पर सिलाई लगा लेना है, दोनों शोल्डर पे हमने सिलाई लगा लेना है। तो चलिए हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरी इस तरीके से हमने दोनों शोल्डर पर सिलाई लगा लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं हमने दोनों शोल्डर पर सिलाई लगा लिया है। ये देखिए हमारा दोनों शोल्डर जॉइंट हो चुका है। यहाँ पर देखिए हमने दोनों शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अब हम इसमें देखिए हमारा गला भी बनकर रेडी हो चुका है। अब यहाँ से हमने इसके घेरे की सिलाई करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हमने इसके घेरे की सिलाई कर लेते हैं, उसके बाद हमने इसमें स्लीव्स अटैच करेंगे। इस तरीके से हमने इसे उल्टा करके रखना है। उल्टा करके रखने के बाद यहाँ पर सेंटर पॉइंट पे हमने एक कट लगा लेना है, क्योंकि जब हम इसमें इसकी फ्रिल यानी घेरे को अटैच करेंगे ना, तो हमने इसे बीच से ही अटैच करना है यहाँ सेंटर से। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने एक कट लगा लेना है। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर इसे कट लगा लिया है। अब हम इसमें इसके घेरे को अटैच कर घेरे की सिलाई करेंगे। तो यहाँ पर हमने घेरे को लेना है, तो यहाँ से देखिए इस तरीके से रखना है। ये देखिए इस तरीके से रख कर पूरे पे सिलाई लगा लेना है, ठीक है। तो चलिए हमने इसमें सिलाई लगा लेते हैं कि यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने इसे पकड़ना है। ये देखिए यहाँ से सेंटर पॉइंट से जो हमने कट लगाया था ना, वहीं से हमने पकड़ना है। इस तरीके से हमने इसे सीधा करके रखना है और यहाँ पर देखिए इस तरह इसको भी बराबर करके हमने यहाँ पर रखना है और पूरे पे सिलाई लगा लेना है। ये देखिए एकदम इस तरीके से।
और मैंने आपको बहुत ही इजी तरीके से इस umbrellafrock की कटिंग करना बताया है उस वीडियो में। यहाँ पर देखिए हमने एक तरफ सिलाई लगा लिया है। अब हम इसके दूसरी तरफ भी इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। अगर आप इस umbrellafrock की कटिंग का वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से इस umbrellafrock की कटिंग करना बताया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक साइड में इसे अटैच कर लिया है अपनी फ्रिल को, ये देखिए। अब हमने इसके दूसरे साइड वाले टॉप पर भी इसी तरीके सेम प्रोसेस के साथ सेम तरीके से ही इसकी फ्रिल को अटैच कर लेना है। यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से इसे पहले रखना है और हमारा फ्रिल लेना है जो हमारा umbrellafrock का घेरा है उसे लेना है और उसे इस तरीके से फिर से रखना है और इसमें सिलाई लगा लेना है। बहुत ही आसान तरीका है आप। और ये umbrellafrock बनने के बाद बहुत ही सुंदर सा लग, इसका लुक बहुत ही सुंदर सा बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर देखिए हमने फिर से सिलाई लगा लेना है। और गाइस जो मैंने इस umbrellafrock में स्लीव्स, स्लीव्स अटैच किया वो डिज़ाइनर स्लीव्स है। अगर आप उस स्लीव्स का भी कटिंग और stitching देखना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। गाइस वो स्लीव बहुत ही सुंदर है और बनाने में भी बहुत आसान है। तो मैंने आपको बहुत ही आसान तरीका बताया उस स्लीव्स की कटिंग का, कटिंग और stitching का, तो आप वो भी ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देखिए हमने दोनों फ्रिल्स को टॉप पे अटैच कर लिया। अब हमने इसमें स्लीव्स को अटैच करना है, ठीक है। उसके बाद हमने इसकी पूरी फिटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर इस तरीके से इसे खोल कर रखना है। हमारे umbrellafrock को ये सीधा रखना है, ठीक है। और इसको भी, हमारे स्लीव्स को भी इस तरीके से सीधे के ऊपर सीधा रखना है। और यहाँ से देखिए इसे इस तरीके से यहाँ पर जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स को अटैच करते हैं ना, उसी तरीके से हमने इसमें भी सिलाई लगा लेना है। आप देख सकते हैं ये स्लीव्स जो है वो डिज़ाइनर स्लीव्स मैंने बनाई है यहाँ पर। तो अगर आप इस स्लीव्स की डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से हमने देखिए दोनों स्लीव्स को अटैच कर लेना है। यहाँ पर देखिए हमने एक स्लीव्स अटैच कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर हमारी स्लीव्स जो है अटैच हो चुकी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारी स्लीव्स अटैच हो चुकी है। और इसी तरीके से हमने दूसरी वाली स्लीव्स भी पहले से अटैच कर लिया है। ये देखिए पहले से ही मैंने इसे अटैच कर लिया था, यहाँ पर देख सकते हैं मैंने आपको एक स्लीव्स अटैच करके दिखा दिया। अब हमने हमारे umbrellafrock की पूरी फिटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने स्लीव से इसकी फिटिंग करनी है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक बराबर कर लेना है फैब्रिक को और पूरे, पूरे फ्रॉक की हमारी यहाँ पर फिटिंग कर लेना है। सिंपल सा ये हमने इस तरीके से इसकी फिटिंग कर लेनी है और ये हमारा umbrellafrock बनकर तैयार हो जाएगा।
गाइज़ अगर आप मेरे channel पर नए हो तो मेरे channel को like, share एंड सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि आने वाले मेरे हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक साइड पे umbrellafrock की फिटिंग कर लिया है। अब हम दूसरे साइड पर इसकी उसी तरीके से फिटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसकी भी फिटिंग कर लिया है। तो यहाँ पर हमारे umbrellafrock की पूरी फिटिंग हो चुकी है। अब हमने क्या करना है ना, इसके बॉटम पर सिलाई लगाना है। यहाँ पर ये जो हमारा बॉटम है ना, यहाँ पर सिलाई लगाना है। पहले इसने हमने इस तरीके से फैब्रिक को एक बार फोल्ड करना, फिर दूसरी बार फोल्ड करके आप सिंपल सी सिलाई लगा लीजिए। बट इसमें मैं पीको करूँगी। यहाँ पर देखिए हमारा ये umbrellafrock बनकर रेडी हो चुका है पूरा। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसमें पीको भी कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। और पीको करने के बाद इसमें बहुत ही अच्छी सी फिनिशिंग आती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये पहनने के बाद भी ये फ़्रॉक कितना ही सुंदर लग रहा है और इसकी स्लीव्स भी आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत लग रही है। अगर आप इस स्लीव्स की डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। और ये फ़्रॉक बनकर कितना ही सुंदर लग रहा है आप देख सकते हैं और इसमें कितना ज़्यादा घेरा आया है। तो गाइज़ I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो और हेल्पफुल लगी हो। तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे channel को like, share and subscribe करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। फिर मिलते हैं आपसे ऐसे ही न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। बाय।